चलिएगा, तो आज का हमारा टॉपिक रहने वाला है सिटिंग अरेंजमेंट। इसको मैं आज आपको बेसिक से एडवांस लेवल तक कराऊंगा एक ही वीडियो में। और जिन बच्चे को kvs की तैयारी कर रहे हैं और अदर कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, अगर आपने ये वीडियो पूरा देख लिया तो आपका ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं रहेगा जो सिटिंग अरेंजमेंट का एग्जाम में आए और आपसे सोल्व ना हो पाए। देखिएगा, तो हम बेसिक से शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है, A is third to the left of B. B यहां पर अगर हमने मान लिया तो उसके थर्ड लेफ्ट में क्या है, ए। बी के थर्ड लेफ्ट में क्या है, ए। लेफ्ट और राइट तो आपको पता है, इधर चलते हैं तो हमारा लेफ्ट होता है और ये इधर साइड हमारा राइट होता है, ठीक है। तो A is third to the left of B, B के थर्ड लेफ्ट में है ए, ठीक है। And second to the right of C, C के सेकंड राइट में है क्या, ए। ए बी से तो थर्ड लेफ्ट है, है ना, बी से थर्ड लेफ्ट है और सी के सेकंड राइट है, सी के सेकंड राइट है, है ना, सेकंड राइट हो गया। तो इनके बीच में कितने नंबर हैं, एक ये हो गया, एक ये हो गया और एक ये कोई नंबर होगा, है ना। ये हमारा सिटिंग बनेगी। और अगर मैं सेकंड क्वेश्चन की बात करता हूं तो क्या बोलता है वो, A is second to the right of B, B के सेकंड राइट में है, सेकंड राइट में हो गया, सॉरी थर्ड राइट है। तो अगर मैं थर्ड राइट की बात करूं तो थर्ड राइट हो गया ए। हु इज, हु इज मतलब कि बी की बात हो रही है यहां पर, who is second to the right of C, C के सेकंड राइट में है। तो सी के सेकंड राइट में कब होगा, जब सी यहां पर बैठा होगा। तो इनके बीच में कितने नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हैं, सिर्फ एक। तो सीटिंग ऊपर वाले की ऐसे बनेगी और नीचे वाले की ऐसे। तो ये ध्यान रखना है आपको, एंड का प्रयोग कहां पर हो रहा है और हु का प्रयोग कहां पर हो रहा है, ठीक है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिएगा तो अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है, five five friends are sitting in a line. तो यहाँ पर हमारे क्या है, लाइन के क्वेश्चन स्टार्ट हो गए हैं। इसके बाद आपके सर्कल के क्वेश्चन आएंगे। तो देखिएगा लाइन के क्वेश्चन को हम कैसे सोल्व करते हैं। हमारी एक स्ट्रेट लाइन होती है, उस पर हम कुछ स्टूडेंट्स को बिठा देते हैं। जैसे कि फाइव स्टूडेंट्स की बात करी गई है यहाँ पर, तो हमारे फाइव स्टूडेंट्स, फाइव स्टूडेंट्स हो गए। तो उन्होंने क्या बोला है, A is third to the left of B, B के थर्ड लेफ्ट में है ए। बी अगर मैं यहां पे मान लूं तो इसके थर्ड लेफ्ट में क्या है, ए, ठीक है। C is second to the right of D, C क्या है, डी के सेकंड राइट में है, डी के सेकंड राइट में क्या है? सी। डी के सेकंड राइट में हो गया सी। तो E is not neighbour of C. E क्या है? सी का पड़ोसी नहीं है, मतलब वो सी के ना तो लेफ्ट बैठेगा ना के, ना ही राइट बैठेगा। सी का पड़ोसी ई नहीं हो सकता। तो ई हमारा यहाँ पर कहां पर आएगा? यहाँ पर। तो यहाँ पर क्या हुआ हमारा, जैसे ही हमने क्वेश्चन स्टार्ट किया हमें कोई भी प्रॉब्लम फेस करनी नहीं पड़ी, सीधा सीधा हमारा आंसर हो गया। ऐसे भी क्वेश्चन आएंगे जहां पर आपको प्रॉब्लम फेस करनी पड़ेगी, जहां पर हमारी दो से तीन पॉसिबिलिटी बना, बनाकर हमें क्वेश्चन सोल्व करना पड़ेगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन में क्या कहता है। Six, six friends are sitting in a line. A is third to the left of B. अगर छह स्टूडेंट को मैं एक लाइन में बिठाता हूं, ठीक है, छह स्टूडेंट को अगर मैं एक लाइन में बिठाता हूं तो वो क्या बोलता है? A is third to the left of B, B के थर्ड लेफ्ट में है ए। अगर मैं बी को यहां पर बिठाता हूं तो उसके थर्ड लेफ्ट में क्या होगा? ए। ठीक है, इसके अलावा क्या पॉसिबिलिटी बनती है? ठीक है, इसके अलावा मैं बी को यहां पर भी बिठा सकता हूं, बी को यहां पर भी बिठा सकता हूं। तो हमारी तीन पॉसिबिलिटी बन रही है अभी तो, तो हम कुछ नहीं करेंगे, इसी के साथ जाएंगे। And immediate right of C, A is third to the left of B, B के थर्ड लेफ्ट में है ए और जो है सी के इमीडिएट राइट है। सी क्या है? इमीडिएट राइट है। तो सी के इमीडिएट राइट अगर ये हो गया तो ये पॉसिबिलिटी तो हमारी पहले ही गलत हो गई है ना। तो हम बी को कहां पर बिठाएंगे? यहां पर बिठाया। उसके बाद उसके थर्ड, थर्ड लेफ्ट में क्या आया? ए। उसके इमीडिएटली लेफ्ट क्या है? सी। सी के इमीडिएट राइट क्या है? ए, है ना। तो यहां तक हमारा सोल्व हो गया। इसके बाद अगर हम बात करते हैं D is third to the right of E, E के थर्ड राइट में है डी। ठीक है, अगर मैं ई को यहां पर बिठाता हूं तो हमारा थर्ड राइट में क्या बन जाएगा? डी। ठीक है, अगर मैं ई को यहां पर बिठाता हूं तभी हमारा थर्ड राइट में डी बन पाएगा, अगर मैं यहां पर बिठाऊं तो हमारा थर्ड राइट में डी नहीं बैठ पाएगा। ठीक है, तो यही एक कंडीशन बनती है। F is not neighbour of D, F क्या है? डी का पड़ोसी नहीं है। तो यहां पर हमारा एफ आ रहा है और क्या एफ डी का पड़ोसी है? नहीं है। तो ये हमारी कंडीशन सेटिस्फाइड हो गई, ये हमारा आंसर रहेगा। ठीक है, चलते हैं अब थोड़ा क्वेश्चन का लेवल अपग्रेड करते हैं।
Ten friends are sitting in two lines opposite to each other. मतलब दस दोस्त हैं, दो लाइन में बैठे हुए हैं, ठीक है, एक दूसरे की तरफ फेस करके बैठे हैं, मतलब कि पाँच यहाँ पर हो गए और पाँच ही हमारे यहाँ पर हो गए। फाइव स्टूडेंट्स यहाँ पर हो गए, फाइव यहाँ पर हो गए, जो कि हमारे A B C D E P Q R S T जिनके हमने नाम दिए हैं। A is third to the left of B, B के थर्ड लेफ्ट में है ए। अगर मैं बी को यहाँ बिठाऊं तो इसका थर्ड लेफ्ट क्या बनेगा, यहाँ पर ए। अब क्या है, इनका फेस नीचे की तरफ है, है ना, तो अगर मैं नीचे की तरफ फेस है तो इसका लेफ्ट क्या बनेगा, A is third to the left of B, B के थर्ड लेफ्ट में है। अगर इसका फेस नीचे की तरफ है तो इसका लेफ्ट ये बनेगा और राइट ये बनेगा। फेस नीचे की तरफ है तो लेफ्ट इसका ये बनेगा और राइट ये बनेगा। तो इसके थर्ड लेफ्ट में है ए, है ना। अगर हम नॉर्मल केस की बात करते हैं, हमारा फेस नॉर्थ की तरफ होता है तो हमारा जो लेफ्ट है वही इसका लेफ्ट रहेगा और जो हमारा राइट होता है वही इसका राइट रहेगा। लेकिन अगर जब अपोजिट की बात करते हैं तो हमारा लेफ्ट राइट में कन्वर्ट हो जाता है और हमारा राइट लेफ्ट में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है, इस बात को ध्यान रखिएगा। अब देखिएगा, who is opposite to C, जो कि सी के अपोजिट है, सी के अपोजिट है, बी क्या है, सी के अपोजिट है। D is second to the right of C, D क्या है, सेकंड राइट है किसके, सी के। And immediate left of E, E के इमीडिएट लेफ्ट है। तो अगर मैं इसकी बात करता हूं तो हमारा क्या है, डी हमारा सेकंड राइट पे है किसके, सी के, सी के। अगर मैं डी को यहां बिठा दूं तो हमारा सी यहां पर आ जाएगा, लेकिन सी हमारा कहां पर है, नीचे वाली लाइन में आ चुका है। तो हम क्या बोले करेंगे यहाँ पे, D is second to the right of C, D क्या है हमारा, सेकंड राइट है सी के, सी का सेकंड राइट क्या होगा, यहां पर होगा, तो यहां पर क्या आएगा, डी, ठीक है। सी के सेकंड राइट में डी बिठा दिया हमने, and immediate left of E, E का इमीडिएट लेफ्ट है, मतलब कि यहां पर क्या आएगा, डी के इमीडिएट यहां पर आ जाएगा, ई का इमीडिएट लेफ्ट हो गया, डी बैठ गया, ठीक है। इतना आप लोगों को समझ आया होगा। Who is not an ending point, जो कि एंडिंग पॉइंट पर नहीं है, एंड, लेकिन हमारा तो एंडिंग पॉइंट पर आ रहा है, तो हम क्या करेंगे, मतलब इसके आगे कोई एक स्टूडेंट रहा होगा, तो इसके आगे भी कोई एक स्टूडेंट रहा होगा। हम क्या करेंगे, यहां से लाइन को हटा देंगे। तो हमारा क्वेश्चन स्टार्ट कहां से हुआ, अब हमारा यहां तक आ गए। अब देखिएगा फेसिंग नॉर्थ, ये क्या है, फेस नॉर्थ, नॉर्थ की तरफ को फेस है। इस क्वेश्चन में उसने हमें कंडीशन दे दी कि उसका फेस कहाँ है, नॉर्थ की तरफ है, ठीक है। P is third to the right of Q, P क्या है, Q के थर्ड राइट में है, और who is opposite to R, R के अपोजिट में है, और आर क्या है, बी का पड़ोसी भी नहीं है। आर अगर बी का पड़ोसी नहीं बनेगा तो आर या तो यहां होगा या तो हमारा यहां होगा, है ना। आर या तो यहां पे रख सकते हैं हम या फिर यहां पे रख सकते हैं। तो देखते हैं हम क्या बनता है। क्यू के थर्ड राइट में है, है ना, पी के, P third to the right of Q, Q के थर्ड राइट में है। तो अगर हम क्यू को यहां बिठा दें तो क्या हमारा थर्ड राइट में क्या आ जाएगा, पी, ठीक है। Who is opposite to R, तो क्या है, आर के अपोजिट में है, तो क्यू अगर यहां बिठा के बैठ गया तो ये क्या हो जाएगा, आर के अपोजिट में आ जाएगा। लेकिन उसने बोला है कि आर जो है हमारा बी का पड़ोसी नहीं हो सकता, है ना, आर हमारा बी का पड़ोसी नहीं हो सकता। तो अब हम क्या करेंगे, अब हमारा ये वाली कंडीशन तो फेल हो गई, है ना, ये वाली कंडीशन तो फेल हो गई। तो अब हम क्या कर सकते हैं, मैंने आपको बताया था या तो यहां बिठाएंगे या तो यहां बिठाएंगे, ठीक है। तो अब क्या हुआ, यहां पर तो ये कंडीशन सेटिस्फाइड नहीं हो रही, तो हमारा आर यहां तो आ नहीं पाएगा, तो हम नीचे बिठा कर देख लेते हैं। आर हमारा यहां पर भी आ सकता है और हमारा यहां पर भी आ सकता है, है ना। तो अगर मैं बात करता हूं पी को क्यू के थर्ड राइट में बिठाने की, क्यू के थर्ड राइट में अगर मैं पी को बिठा दूं, फर्स्ट सेकंड थर्ड, ठीक है, क्यू के थर्ड राइट में आ गया। और क्या है, who is opposite to R, तो क्यू का अपोजिट आर आ जाएगा, ठीक है, अभी तक तो सही है। Who is not neighbour of B, मतलब आर बी का पड़ोसी नहीं है, बी का पड़ोसी भी नहीं है, है ना। तो हमारा क्वेश्चन बिल्कुल सही है। और हमारे जो बाकी बच गए हैं फ्रेंड्स, उनका नाम क्या क्या बच गया, ए हो गया हमारा, बी रह गया, है ना, बी हो गया, A B C D E, है ना, पी क्यू आर, अब बचा एस और टी। तो या तो हमारा एस यहाँ पर आ जाएगा या टी आएगा, यहाँ पर भी या तो हमारा आइदर एस और आइदर टी, ठीक है। ये आपका क्वेश्चन हो गया। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर।
अब देखिएगा, अब हमारे सर्कल वाले क्वेश्चन चालू हो गए यहाँ से। तो अगर मैं सर्कल में बात करता हूँ, हमारे एट फ्रेंड्स सर्कल में हैं, कहाँ की तरफ, सेंटर की तरफ मुंह करे हुए, ठीक है। एट फ्रेंड्स हैं हमारे सर्कल में, सेंटर की तरफ को फेस कर रखा है सबने, है ना। तो अब यहाँ पर क्या बोलता है, A is third to the left of B. मतलब इसमें अगर मैं एक बात बताऊं, अगर हम इसमें क्लॉकवाइज चलते हैं, अगर हम इसमें क्लॉकवाइज चलते हैं तो हमारा क्या है, लेफ्ट साइड। अगर हमें लेफ्ट की तरफ चढ़ना है तो हम क्या करेंगे, क्लॉकवाइज चलेंगे। और अगर हमें राइट की तरफ से चलना है तो हम क्या करेंगे, एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है। अगर हमें लेफ्ट में की तरफ बढ़ना है तो हम क्लॉकवाइज डायरेक्शन में बढ़ेंगे, और अगर हमें राइट में बढ़ना है तो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन की तरफ बढ़ेंगे। देखते हैं अब, A is third to the left of B, B के थर्ड लेफ्ट में है। बी, अगर मैं बी को यहां बिठा दूं तो बी के थर्ड लेफ्ट में है। थर्ड लेफ्ट मतलब कि कैसे बढ़ेगा, क्लॉकवाइज डायरेक्शन, मतलब कि इस तरफ बढ़ेगा, थर्ड लेफ्ट, एक दो तीन, क्या आ गया यहाँ पर, ए, ए हमारा यहाँ आ गया। And second to the right of C, है ना, तो क्या है, सी के सेकंड राइट में है, ठीक है। तो अगर मैं सी की बात करता हूं तो सी के सेकंड राइट में है। सी अगर मैं यहाँ बैठा हूं तो हमारा अगर राइट में चलेंगे तो एंटी क्लॉकवाइज, एंटी क्लॉकवाइज में सेकंड, ठीक है। अब देखते हैं, D is third to the right of E, D क्या है हमारा, थर्ड राइट है ई के। अब डी को मैं कहीं भी बिठा सकता हूं, तो हम यहाँ पर एक और पॉसिबिलिटी बना लेते हैं, ठीक है। अगर मैं यहाँ पर पॉसिबिलिटी की बात करता हूं तो हमने बी यहाँ बिठाया था, ए यहाँ पर आ गया था हमारा, और सी यहाँ पर आ गया, ठीक है। अब उसने क्या बोला, D is third to the right of E, E के थर्ड राइट में है डी, ठीक है, डी के थर्ड राइट में है। ई को अगर मैं यहाँ बिठा दूं तो इसके थर्ड राइट में, थर्ड राइट कहाँ पे है इसका, first second third, third right में बैठ जाएगा, ठीक है।
यहाँ पर आ सकता है एक तो यहाँ पे। उसके अलावा अगर मैं इसको यहाँ पर बिठाऊं तो क्या डी थर्ड थर्ड राइट आ सकता है? नहीं आ सकता, ए आ रहा है, तो यहाँ पर तो बैठ गया। उसके अलावा कहाँ आ सकता है? यहाँ पर, ठीक है। अगर मैं ई को यहाँ पर बिठाऊं तो हमारा थर्ड राइट यहाँ पर ऐसे हो सकता है। ये हमारी दो पॉसिबिलिटी बनी है। इसके बाद क्या बोलता है? G is neighbour of H, ठीक है। जी क्या है? एच का पड़ोसी है, तो जी एच का पड़ोसी है, ठीक है। Also neighbour of C, G जो है एच और सी का दोनों का पड़ोसी है। जी जो है एच और सी का दोनों का पड़ोसी है, ठीक है। अब क्या बोलता है? G is neither neighbour of A and B. G क्या है? ए और बी का पड़ोसी नहीं है, ए अलग है बी अलग है, ये कंडीशन हमारी सेटिस्फाइड हो रही है, है ना। तो हमारा क्या रह गया? ए हो गया, बी हो गया, सी हो गया, डी हो गया, ई एफ रह गया। तो एफ हमारा कहाँ पर बैठ जाएगा? यहाँ पर। तो हमारी सारी कंडीशन यहाँ पर फुलफिल हो जाती है और हमारा करेक्ट आंसर ये बन जाता है। तो एग्जाम में आपसे बस ये पूछेगा क्वेश्चन, हमें ये गिवन होगा, उसके बाद वो हमसे कम से भी कम नहीं तो दो से ती, तीन क्वेश्चन इसी पे बोल पूछेगा। क्या पूछ सकता है? जी का पड़ोसी क्या है, कौन कौन से हैं? एच और सी, है ना। डी के थर्ड राइट में क्या है? डी के थर्ड राइट में बात करते हैं तो जी बैठा है, है ना। इस टाइप के हमें ऐसे छोटे छोटे क्वेश्चन पूछेगा, लेकिन उसको हम कैसे सोल्व कर पाएंगे? जब हमें सिटिंग अरेंजमेंट में सीट मतलब फ्रेंड्स को बिठाना आ जाएगा सर्कल में, ठीक है। इसी तरह का एक और क्वेश्चन लेते हैं। इसमें क्या बोला है उसने? एट फ्रेंड्स हमारे सर्कल में बैठे हुए हैं, ये हमारा सर्कल हो गया, एट फ्रेंड्स, ठीक है। सेंटर की तरफ फेस करे हुए बैठे हुए हैं। A is second to the right of B, B के सेकंड राइट में है ए। अगर मैं बी को यहां पर उठा दूं तो सेकंड राइट में ए आ गया, ठीक है। Who is third to the left of C, जो कि सी के थर्ड लेफ्ट है, सी के थर्ड लेफ्ट मतलब कि सी मेरा यहाँ आ गया, ठीक है। अगर सी यहाँ होगा तभी हमारा थर्ड लेफ्ट बी बैठेगा, ठीक है। तो अब देखते हैं D is third to the right of E. अब आती है कंडीशन, अब बनती है हमारी कंडीशन।
हमने क्या करा, सी को बिठा दिया, ए को बिठा दिया, बी को बिठा दिया, ठीक है। अब उसने क्या बोला, D is third to the right of E. D क्या है, ई के थर्ड राइट है। अगर मैं ई को यहां बिठा दूं तो हमारा क्या है, डी थर्ड राइट बन जाएगा। फर्स्ट सेकंड, इसके ई के third right, first second third नहीं बन पाएगा, है ना। अगर मैं ई को यहां बिठा दूं तो हमारा थर्ड राइट बन जाएगा डी, फर्स्ट सेकंड थर्ड बन जाएगा। एक कंडीशन तो हमारी ये हो गई। अगर मैं ई को यहां बिठा दूं तो हमारा थर्ड राइट डी नहीं बन पाएगा, लेकिन अगर मैं ई को यहां पर बिठाता हूं तो हमारा थर्ड राइट क्या बन जाएगा, डी। ये क-, दो कंडीशन निकल कर आ गई। Who is not neighbour of B, मतलब ई बी का पड़ोसी नहीं है, ई बी का पड़ोसी नहीं है। यहां पर भी बी का पड़ोसी नहीं है और यहां पर भी बी, बी का पड़ोसी नहीं है, तो अभी तक तो सही है, है ना। H is immediate right of G, H जो है जी का पड़ोसी है, ठीक है, एच जो है जी का पड़ोसी है और उसके इमीडिएट राइट है। जी के इमीडिएट राइट कब आ सकता है, जब जी यहां पर बैठा हो और एच यहां पर हो, है ना। यहां पर कैसे आ सकता है, जी यहां पर हो और एच यहां पर हो, ठीक है। F it, F is not neighbour of E, F जो है ई का पड़ोसी नहीं है। अगर मैं यहां पर बात करता हूं एफ की, तो यहां पर एफ आएगा, तो ये क्या ई के पड़ोसी बन रहा है, नहीं बन रहा। और अगर मैं यहां पर बात करता हूं एफ की, तो एफ कहां पर आएगा, यहां पर, लेकिन उसने बोला ई का पड़ोसी नहीं होना चाहिए, तो हमारी ये वाली कंडीशन गलत हो जाती है और ये वाली सही हो जाती है। तो हमारा आंसर क्या निकल कर आएगा, ये वाला। ये हमारी सिटिंग अरेंजमेंट बिल्कुल करेक्ट है। देखिएगा अब हमारा स्क्वायर का क्वेश्चन है। एट फ्रेंड्स बैठे हैं स्क्वायर टेबल पर। अगर मैं स्क्वायर टेबल की बात करता हूं, ये हमारी टेबल हो गई, ठीक है। चार फ्रेंड्स कॉर्नर पर बैठे हैं और चार अंदर की तरफ, चार हमारे साइड पर बैठे हैं। तो जो, जो फ्रेंड्स हमारे कॉर्नर्स पर बैठे हैं उनका फेस कहाँ है, सेंटर की तरफ। सेंटर की तरफ है, मतलब कि जो कॉर्नर्स हैं उनका फेस अंदर की तरफ है और जो साइड पर बैठे हैं उनका फेस बाहर की तरफ है, ठीक है। अब देखते हैं, A B C D E F G H उनके नाम है। A is third to the left of B who is facing outside, मतलब बी का फेस बाहर की तरफ है, है ना। बी का फेस सपोज मैंने यहां मान लिया बी, ठीक है। अब क्या होगा, A is third to the left of B, A क्या है, थर्ड लेफ्ट है बी के, बी के थर्ड लेफ्ट, इधर फेस है तो इधर लेफ्ट हो गया उसका, थर्ड लेफ्ट क्या होगा, first second third, third left क्या हो गया हमारा ए, ठीक है। इतना समझ आया। इसके बाद देखते हैं C is second to the right of D, ठीक है, and facing centre. C is second to the right of D, C क्या है, डी के सेकंड राइट है और क्या है, सेंटर की तरफ फेस है। सी का फेस सेंटर की तरफ, डी के सेकंड राइट में अगर मैं बिठाता हूं तो यहां पर क्या होगा, सी हमारा यहां पर आ जाएगा और डी हमारा कहां होगा, यहां पर आ जाएगा, ठीक है। C is second to the right of D, D के सेकंड राइट में आ गया सी, और फेस फेस हमारा सेंटर की तरफ भी है, ठीक है। D is third to the left of E, D क्या है हमारा, थर्ड लेफ्ट है ई के। अगर मैं लेफ्ट की बात करता हूं तो, तो लेफ्ट हमारा क्या होगा, ई के, ई के लेफ्ट होगा। अगर मैं यहां पर बिठाता हूं तो उसका क्या हो जाएगा, ई अगर हमारा यहां पर आ गया तो हमारा third left, first second third, E के थर्ड लेफ्ट में आ गया डी, ठीक है। G is third to the right of H, G क्या है, एच के थर्ड राइट है, एच के थर्ड राइट है, but not neighbour of A. G जो है ए का पड़ोसी नहीं है, तो जी यहां तो नहीं हो सकता, जी कहां होगा, यहां पर हो सकता है। अगर मैं जी को यहां पे रखता हूं तो क्या है, थर्ड लेफ्ट है एच के, थर्ड राइट है एच के। अगर मैं एच को यहां बिठाऊं तो थर्ड राइट बनेगा, फर्स्ट सेकंड थर्ड, जी हाँ बिल्कुल सही है। तो हमारा क्या रह गया, A B C D E F रह गया, तो एफ हमारा यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। ये हमारी कंडीशन फुलफिल हो गई और हमारी करेक्ट सिटिंग अरेंजमेंट स्क्वायर की निकल कर आ गई, ठीक है। अब आपका एक, एक छोटा सा टाइप बचता है, उसका एक क्वेश्चन और देख लेते हैं। चलिएगा तो लास्ट टाइप देखते हैं हम। A is elder than B, A क्या है, बी से बड़ा है, बी से बड़ा है ए, बट नॉट सी, मतलब सी से तो छोटा है, ठीक है। ये चीज समझ आई हमें फर्स्ट स्टेटमेंट से। E is elder than A, E is elder than A, मतलब कि ई या तो यहाँ पर आएगा, मतलब ई यहाँ तो यहाँ पर आएगा या फिर यहाँ पर आएगा, ठीक है, दो जगह आ सकता है E। D is younger than A, D क्या है, ए से यंगर है, तो डी या तो यहाँ पर आएगा या तो इससे भी नीचे आ सकता है, है ना। अभी हम यहाँ पर लगा के चलते हैं। बट नॉट यंगेस्ट, मतलब यंगेस्ट नहीं है तो नीचे तो नहीं आएगा, डी तो यहाँ पे कंफर्म हो गया, है ना। तो हमें ये पोजीशन फिक्स हो गई, ये भी हो गई, ये भी हो गई, और सी की पोजीशन तो फिक्स ही है। सी इज नॉट एल्डेस्ट, तो सी सबसे बड़ा नहीं है, तो मतलब कि ई की पोजीशन ये ना होकर के क्या रहेगी, ऊपर वाली। तो हमारी करेक्ट अरेंजमेंट क्या निकल कर आएगी, ये हमारी करेक्ट अरेंजमेंट है, ठीक है। आज की क्लास यहीं तक थी। सिटिंग अरेंजमेंट टॉपिक आपका कंप्लीट हो गया। इसी टाइप के कुछ क्वेश्चंस आप खुद से प्रैक्टिस करिए, 10-10 क्वेश्चन भी कर लोगे तो आपका सीटिंग अरेंजमेंट सफिशिएंट है, आप किसी एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ।